आज ही डाउटनेट आप डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउटनोड नाओ अब यह जो क्वेशन हमें गिवन है यह हमें कहता है कि राइट दे नर्ट स्टेक्वेशन आन्द यह में फोटो फॉलविंग तो हम ऑप्शन देखते हैं तो सबसे पहला जो हमें गिवन था वो था mg, mg2+, Cu2+, and Cu के लिए तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे cell reaction लिखेंगे cell reaction में में पस क्या हो रहा है कि mg जो है वो में पस change हो रहा है mg2 पॉजटिव में तो मतलब mg2 पॉजटिव तो यहां पर में पस आएगा और Cu2 पॉजटिव है वो change हो रहा है Cu में means plus Cu2 positive जो change हो रहा है Cu में ठीक है तो अब सबसे पहले तो हम N calculate करते हैं N में क्या था है mg जो है उसने क्या क्या 2 electrons lose किये 2 positive Cu2 positive है उसने 2 electrons gain किये तो हमारे पास N कितना है reaction का 2 तो मेरे पास जो E of the cell है वो क्या होगी E of the cell is equal to from nurse equation के E of in of the cell is equal to E of the cell at standard minus 0.0591 divided by N into log of concentration of concentration of ions in the products upon concentration of ions in the reactants ठीक है यह होगी मेरे पास यह पता है कि standard कितनी थे 0.34 minus ठीक है minus और minus यह कितना है 2.37 यह मारे पास यह यह standard कहां से यह मेरे पास E of the cell यह मेरे पास C of the cathode minus E of the anode और हम टेबल से निकाल सकते थे कि मेरे पास magnesium और copper के लिए E cathode और E anode क्या होता है ठीक है तो यह मेरे पास यह वाल्यू जाएंगे और यह फिर आया 10 to the power minus 4 और mg की कितनी है 10 to the power minus 3 तो यह थी log of 10 to the power minus 3 upon 10 to the power minus 4 तो जब हम यह value calculate करते हैं यह मेरे पास आती है 2.71 minus 0.0295 which is equal to 2.68 volts अब next reaction लिखते है next क्या कहता है Fe 2 positive में change हुआ है और H positive H2 में change हुआ तो B part के लिए जब हम पहले cell reaction लिखते है तो क्या होगा Fe changes to Fe 2 positive and H positive changes to H2 तो में पास यहां पे कहाएगा balance करने के लिए 2 तो में पास दिख रहा था कि Fe 2 positive में change हुआ है तो N is equal to 2 और फिर हमें calculate करना था E of the cell तो add standard conditions पहले हम देखेंगे फिर minus 0.0591 upon N into log of concentration of ions in the products upon concentration of ions in the reactants और यहां पे coefficient 2 था साथ में तो उसको square हो जाएगा उपर जाकर तो यह जो value है में पास क्याएगी E of the cathode minus E of the anode cathode जो है वो यहां पे hydrogen है hydrogen का तो हम 0 लेते है तो 0 minus iron का हम लेते है minus 0.44 तो यह value क्याएगी में पास 0.0591 upon 2 into log of concentration of Fe 2 positive में कितना है जाएगा 10 to the power minus 3 और H का कितना गिवन था 1 bar pressure means 1 10 to the power minus 3 upon 1 और इसका square तो यह जो value है में पास आएगी 0.44 plus 0.887 which is equal to 0.523 volts तो हम चलते है नेक्स पे अब थर्ड जो है वो हमें कहता है कि हमारे पास था SN यानिकी tin hydrogen तो C part cell का reaction लिखें तो SN change हो रहा है हमारे पास SN 2 positive में और H positive change हो रहा है मेरे पास H2 में तो balance करने के लिए यहां पे 2 लगे है अब SN 2 positive में जा रहा है तो N क्या होगा 2 होगा फिर वैसे E of the cell अगर मैं calculate करूँगी तो वह पहले standard E of the cell आएगा cathode जो है वो यहां पे hydrogen है hydrogen का 0 होता है तो 0 minus minus of SN के लिए हम table से देख रहेंगे कि यह 0.14 minus 0.0591 upon N कितना है 2 into log of concentration of product के ions इसमें कौन से थे SN 2 positive SN 2 positive की concentration हमें क्या गिवन थी 0.05 molar so this is 0.05 upon concentration of H positive जो की थी 0.02 और साथ में हमारे पस 2 लगाता था देख यहां पे तो यह हो जाएगा square तो यह मेरे पस क्या हैगा तो यह हैगा 0.14 minus 0.0591 upon 2 into log of 125 तो यह मेरे पस आएगी 0.14 minus 0.0591 upon 2 into 2.0969 which is equal to 0.078 volts तो यह तो थी मेरे पस his reaction के लिए अब हम देखते हैं next reaction के लिए जो involve करता है platinum and bromine को तो यह आया हमारे पस D part D part के लिए cell reaction लिखेंगे गरा तो BR negative जो है वो change हो रहा है कि इसमें BR 2 में तो balance करने के लिए 2 फिर उसके बाद हमारे बास H positive था H positive change हो रहा है H2 में तो इसको भी balance करने के लिए हमारे बास क्या आएगा 2 अब देखो यहाँ पर हमारे बास N की value जो है वो कितनी आएगी मैं बस 2 BR negative है और वो BR 2 में change हो रहा है means 2 electrons जो है यह क्या कर रहा है loose करता है तो N is equal to 2 तो यहाँ पर मेरे पास E of the cell जो हो क्या आएगा E of the cathode जो की hydrogen है यानिकी 0 minus E of N जो की bromine का है जो से हम टेबल से observe कर रहे सकते थे वो हता 1.01 minus 0.059 1 upon N जो था वो 2 था into log of देखो अब हम हमें देखना था concentration of ions in the products वो तो थी यह नहीं हमारे पास तो concentration हम देखते है 1 upon reactants में यह ions है तो ions की concentration देखते है तो bromine की concentration थी 0.01 और hydrogen की concentration थी 0.03 तो यह आएगा 0.01 और हमारे पास यहां पे देखो 2 था तो coefficient की power लेते है तो यह coefficient जो है वो power बन जाते है 0.01 का square into 0.03 जो की hydrogen की concentration दी और इसके साथ भी 2 लगा होता तो 2 हमारे पास power में चला जाएगा तो यह हमारे पास value जो है वो आती है minus 1.08 minus 0.0591 upon 2 into log of 1.11 into 10 to the power 7 यानि की minus 1.08 minus 0.0591 upon 2 इसका log जो हमारे पास आते है 7.04 तो अब जब हम इस value काल्कुलेट करेंगे तो यह हमारे पास आते है minus 1.28 volts आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स आट 4404 चार्सो पर